नमस्कार आईए सबसे पहले बात कर लेते हैं कनिश्टा उंगली की कनिश्टा उंगली और बिल्कुर सूर्या के पहले पर तक जब व्यक्ति की उंगली पहुँच जाए तो ऐसा व्यक्ति ज्यानी होता है साथी साथ अपने जिन्यमने जिन्यों को लेकर के सफलता प्राप्त करता है उसमें सभी प्रकार की भाशा शैली के गुण विदा विद्वान होते हैं और अच्छी आरदास्त बढ़ा पे तक रहती है तो यहां बहुत अच्छे इंडिकेशन्स आपकी किस कहिश्टा उंगली मिलें आईए मैं सूरिया की उंगली की बात कर लेता हूँ सूरिया की उंगली यह सब सम्मान की उंगली लेकिन यहां पर सेकिंड पर पर कुछ कट मौजूद है यह जब इस परकार के कट मौजूद हो तो व्यक्ति में कुछ अपने आप में घमंड होता है लेकिन यह घमंड यह जो किरोध है यह सब चीज़े जो एंकार है यह आपके लिए अगर सेकिंड पर पर और जादे मजबूत रहते हैं तो निश्ची तरूब से समझ लिए जैसे आप 50 की एज में जाएंगे आपको उस समय बीपी जैसे बिमारी के रोक बुरी तरीके से परिशान करने लगेंगे अब बात करते हैं यहाँ पर दूसरी उंगली की इसको बोलते शनी की उंगली इससे सूरिया की उंगली बिल्कुछ चुक्की हुई है यानी व्यक्ति अपने परिवार को तो साथ लेकर के चलता है माता पिता को प्रहम करता है उनका सहूप भी करता है भाई बेहनों पभी सहूप करता है अब बात करूँगा आपकी ब्रस्पति के उंगली ग्यान के उंगली और बहुत जादे अनुकूलता के साथ में खड़ी है परंतु सेकिंड पर यहाँ पर कुछ हलके हलके कटके जम निसान वजूत होते हैं तो पतनी के साथ अच्छे संबंद व्यक्ति के नहीं होते हैं पूजा पाट की बात करें तो पूजा पाट तो व्यक्ति करता है और दानपुन में भी भाग पर चड़कर भाग लेता है अब बात करूँगा यहाँ पर बुद्ध का पर जहां पर बाला जाता है संतान का पर तो तीन से चार रेका व्यक्ति के हाथ के अंदर होती हैं तो ऐसे व्यक्ति के पास धन के आगमन दिरंतर रूप से बने रहते हैं, तो कुर मिलाकर धन पर पर खड़ी हुई रेखा हैं, निश्चे तुरूप से अच्छे ग्यान के लिए बानी जाती हैं, साथी साथ में व्यक्ति को संतान का सुख सहुग भी प्रावत होता है, और धन के विस्तानों से जुड़कर के भी वह लाग कमाएगा, कुछ यह काटने वाली जब रेखाएं होती हैं, तो थोड़ा सा व्यक्ति को स्वयम पर घमन रही करना चाहिए, खास तोर से जब आप प्रोपर्टी की चीजों की बात कर रहे हों, तो प्रोपर्टी के सोधे अच्छी प्रकार से करने चाहिए, जिसमें किसी प्रकार के विवात का आपको सामना ना करना पड़े, तो थोड़ा ऐसा भी समझ सकते हैं, जब रेखाएं काटती हैं, तो यह गिरोध और घमन को तो दर्शाती ही हैं, अब बात करूँगा यहां में आपके धन के पर्व की, धन का प पर बनी हुई है, तो यह अपने आप में यहां इस विरकार के अंडिकेसन हलके हलकी जो रिखाएं, यह आ रही हैं, यह बड़े बड़े लोगों से संपर्ग बना करके संबंद बनाने वाली रिखाएं हैं, या धन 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 धिमाग में बुद्ध परवत से निकल रही है यानि दिमाग के अंड़ धन का फितूर जादा सवार रहता है, आई यह बात करूँगा ब्रस्पती के परव की, ब्रस्पती परव पर यहां पर यह मानकता की रिखाएं, यानि की योजनाओं के दुवारा धन प्राप्त करना और खड़ी हुई रिखाएं, यानि आपके ज पुलताल से चलती हुई यह एड़ते रिखा और यहां पर जाकर के इस परकार से पहुच गई और छोटे छोटे एक्स के चिन नीचे की तरह मौजूद मिले, यानि के कुर मिलाकर के पतनी के साथ में आपके जंजट होंगे, जगड़े होंगे, इस परकार को दर्शाने वा नहीं हैं, तो वो यदि बन जाएगी, तो ध्याँ डाइबोर्स के अच्छे कासे संके देखने में नजर आ रहे हैं, अब बात करूँगा, इसके बाद में मैं आपके यहां पर सीधा सीधा मंगल परू की, मंगल परू जहां सहोगी रिखाओं के लिए, जहां एनरजी की र आना जाता है, आप करम करते हैं के नहीं, बिलकुन इसी तरुप से आप करम करते हैं, इतनी सारी रिखाओं निकल नहीं हैं, जो आपके जीवन में आपको करम करने के लिए प्रवावीत करती हैं, तो यानि इकोल मिला कर के यह अच्छे संकेत हैं, आपके अंदर अच्छी उर्जा विराजमान है ये रेखाएं जो निकलने वाली होती है उर्जा की रेखाएं होती है चलिए मंगल परवत दित्य पर चलता हूं मैं दित्य मंगल परवत और अभी वहाँ इस्वरकार का कोई योग दिखाई नहीं दे रहा कि आपको कोई जगड़ा जंजड मुकदमों का सामना करना पड़े अभी यहाँ पर इस परकार के कोई भी संकेत नजर नहीं आ रहा है तो चलिए यह आप की रेखा के बारे में बताया अब बुद्धी रेखा की बात करूंगा बुद्धी रेखा हट करके चलकर और जब एक्दम डाउन हो जाए तो यह अच्छा संकेत नहीं होता जब व्यक्ति थोड़ा हटकर के चलती है यानि दिमाग व्यक्ति का कुछ अलग दिमागत आता है यानि कुछ के रोधी स्वाव का और बहुत जभी term अधा चंचल इतनी डहल हो जाए तो व्यक्ति बहुत जभीत ज़ादके चंचल घमंटी के साथ बहुत जादे चंचल हो जाता है तो इस पर आपको थोड़ा नियंदर रखना है अपनी बुद्धी पर जिससे आप किसी के साथ अहित ना कर सकें बस ऐसा समझेगा साथी साथ यहां पर इस परवत पर जो यह रिखाए एक दूसरे को काड़ रही है यह मस्तिष के अंदर डिप्रेशन बढ़ाती हैं मस्तिष के अंदर किरोध बढ़ाती हैं और क्याई बार व्यक्ति लॉन वगेरा भी लेता हुआ देखा गया है मैंने इस परकार का क्याई बार ऐसी रिखाए व्यक्ति स्वव गलत निड़ने लेकर के जल्दबाजी से यानि जल्दबाजी से निड़ने लेकर रहे स्वव अपने धन पर नुक्सान कर लेता है तो जल्दबाजी न करें इस बार को दर्शादी वी आपकी बुद्धी रिखा में यह बास ठूटूस करके भरी हुई है तो बुद्धी रिखा हो गई आपकी अब मैं बात करूँगा यह यहाँ पर नजर आ रही है कोई विदे स्यात्र से जुड़ने वाली रिखा अभी हाथ के अंदर यहाँ पर मुझे नजर नहीं आ रही है तो यात्राइं दिखलाई बढ़ रही है मानसिक टेंशर कहीं पर भी दिखलाई नहीं बढ़ रही है अब बात करूँगा व्यापार की आपने समझ है इसमें कोई भी दो रहा नहीं है कि व्यापार की समझ तो आप में है साथी बुद्परवत पर भी अच्छी खासी रिखाएं खड़ी थी तो वह भी बता रही थी कि व्यापार की समझ आपके पास में है और दूर रिखा और यहां चंद परवस्थी निकल के चलने वाली आपकी भग्य रिखा अनिकूलता के साथ में एक रूपता के साथ में चलती चारी है यहां यही रिखा जीवन के अंतिम छोड तक जा रही है यानि इस समय पर जो भी आप काम कर रहे हैं वो काम आपका नहीं चुटने वाला है पुल मिला करके उसके अंदर आप निरंतर रूप से जुड़े रहेंगे और यहां पर राहू रिखा हैं आपके पास हैं यानि कि बीच बीच में आपको अचानक धन मिलने के योग भी बनते वे नजर आते हैं तो चलिए यह मैंने आपको बताया यहां पर अगर कोई छोटा मोटा परीवर्तन हुआ तो हो सकता है 35 वर्स में हो वो सकता है इस्तान परीवर्तन हो यह ट्रासफर हो यहां से आप कोई जिंदिकी का बड़ा निर्ण लेकर 35 में है कुछ ना कुछ परीवर्तन जरूर पर बिर्कुरेश्चित रूप से आप बिजनिस भी कर सकते हैं साइडवाईज और उसकी यहां पर रिखाएं भी हैं साइडवाईज की और यहां पर भी एकर रेका नीचे से निकली है तो यह happier इसे आपके पास हैं तो आप जैसे आप कहे रहे हैं शेर मार्किट में तो बि मेरिड लाइप के लिए बहुत आपने कहा बिल्कुल निश्यते मेरिड लाइप पहुंच जाते कष्ट परदी लग रही है लेकिन अभी मुझे वो चीज़ दिख लाई नहीं पड़ रही किके मुगदमी के बाद आपका डाइवोर्स हो जाए हो सकता है अभी तो वही रिखा निकल करके आ रही थी और केत्व इस्तान पर बो रिखाओं के संबंद यहां पर बन रहे हैं जो इस परभाल को बताते हैं कि ऐक्टा एकवर्स हैं यहां क्रॉपस का चिन भी है और यहांपर दीब भी बना हुआ है यानि कुल मिलाकर के एक्टा एक्टा एफेर्स को दरशा की गाड़ी की जब आप बंगले की बात करते हैं बिलकुर यहां बंगले का योग मुझे कोई शुक्र परवत पर भी नजर नहीं आया हम मकान नजर आता है कोटी नजर आती है लेकिन बंगला नजर नहीं आता संतान सुक्की बात करिया आपने संतान सुक के लिए आपके पास संतान रिखा यहां से नहीं पता लग रही अभी वैसे एक संतान तो मुझे नुश्ची रज़र आ रही है तो कुल मिलाकर के संतान रिखा के योग तो आपके पास स्योग के भी रिखा हैं तो यहां पतनी के हाँ से जादे पता चलेगा कि आपको कितनी संतान का योग है उनकी जर्म पत्री से यांके हाथ से मंगल लेखाएं अभी आपके हाथ के अंदर 40 वर्स तक आपका सहुग देंगी हर छेतर के अंदर मुकदों में जगडों में जजटों में सब चीज़ों से निकाल के ले जाएंगे आपको तो यह रिखाएं सब मैंने पड़ी अब मैं बात करूँँगा आपकी सीधा सीधा आयो रेखा के बारे में कि आई यो र्खा आभी हाथ के अंदर लगवा लगवा 74 पिन्षटर वर्सकी बंश् 문 रहती और श्रौ और लगवा भी भी बढ़ती रहती है तो अभी 75-74 वर्स की यहां पर आयो रिखा भी मौझूद है है यहां पर कोई बड़ा हैल्थ इसूज कोई यहां पर मुझे नजर नहीं आया सबसे बड़ा क्या बिमारी है आपके पूरे हाथ में आपको बताना जा रहा हूँ देखिए आपको अपने एंकार पर आपको अपनी किरोध पर आपको अपनी अमेरियत पर आपको अपनी काबिलियत पर आपको अपनी वानी पर नियंतन रखना होगा वरना आपका बेवाईक जीवन के सबसे जादे चांस खराब होने के हैं और उसके साथ साथ आपका जीवन में और विबदाय भी खड़ी हो जाएंगी तो इसलिए किरप्या करके हो सकता आपके धनहानी भी और अफसान भी उसके बाद हो तो यहां बस उसपर निंद्र रखे होपाय में सबसे बढ़ी पूजा यह है आपकी आपको एक बहतरी इससा पॉकलाच इस अंगली के अंदर पहनना चाहिए और आपकी पूजा बनती है ह्नमानजी की अब हनुमान जी की पूजा जब बनती है तो उसके लिए बात भी बहुत जरूरी भी है कि शनिवार वंगलवार में नौर्वेज ना काएं दूसरी बात एंकार को त्यागना के लिए हनुमान जी की पूजा आपको बहुत अच्छा काम करेगी बल भी देगी बिद्या भी देगी और बुद्धी भी देगी तो उनौर्वान जी की पूजा कर सकते हैं आप उनका ब्रत रख सकते हैं परशाद बाढ़ सकते हैं नहीं भी करेंगे पूजा तो भी कोई दरुत नहीं है एक बहतरी इसा पुखराग पहनिए सुखली के अंदर आप जीव में सुखी रहें यही मेरी सुख कामना है नमस्कार